भारत और इंग्लेंड के बीच होने वाले एक मातर टेस्स मैच के लिए इंग्लेंड की टीम का एलान हो गया है इंग्लेंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड ने टीम का एलान कर दिया है आपको बता दें कि हाल ही में इंगलेंड की टीम न्यूजीलेंड के खिलाफ तीम मैचों कि Test Series खेली जहां टीम ने 3-0 से जीत हासिल कर न्यूजीलेंड के खिलाफ की निसीण किया और ऐसे में नहीं 14-10 या टीम का एलान किया गया लेकिन इस बीच टीम में एक और खिलाडी को शामिल किया गया है। आपको बता दें कि टीम के लिए Sam Billings की वापसी हुई है और Ben Fox के COVID positive आने के बाद Sam Billings को टीम में शामिल किया गया है और इस बात की जैनकारी को दीसी भी नेती है। भारत और England के बीच एक जुलाई को टेस्स मैच खिला जाएगा बता दें कि पांच मैचों की सिरीज में भारत टीम इस वक्त दो एक से आगे चल रही है पिछले साल हुई सिरीज में COVID की वज़े से एक मात्र बचा टेस्स मैच सगित कर दिया गया और अब एक जुलाई को ये मैच खिला जाएगा आपको बता दें कि भारती टीम टस मैच के बाद में लिमिटेड ओवर्स के सिरीज भी खेलेगी जहां तीन मैचों की बंडे और तीन मैचों की टीट्वेंटी सिरीज भी होगी पराल बात करें अगर इंगिलेंड की टीम की तो इंगिलेंड की टीम का ऐलान हुआ जहां बेंड स्टोक्स को कफ्तानी भी गई साथ ही टीम के लिए अन्य खिलाडियों की बात करें तो टीम में Ben Stokes, James Anderson, Jonny Bestow, Sam Billings, Stuart Board, Harry Brook, Jack Crowley, Jack Leach, Alex Leach, Craig Overton, Jamie Overton, Oli Pope, Matty Potts और Joe Root शामिल हैं बता दें कि New Zealand के खिलाब शांदार इंग्लेंड ने सिरीज के लिए और 3-0 से सिरीज में जीत हाजल की तो ऐसे में New Zealand के टीम पूरी तरीके से अपने इसी आत्म विश्वास को भारत के खिलाफ कायम रखना चाहेगी तो भारते टीम की बात करें ही तो भारते टीम लंबे समय के बाद टेस्स सिरीज खेल रही है तो ऐसे में टीम के लिए जीतना एहम होगा साथ ही बात करें भारते कप्तान रोई शर्मा की तो वहें COVID-19 पॉजिटिव पाए गए है तो ऐसे में भारते टीम की कप्तानी कौन करेगा या फिर खुद रोई शर्मा फिट होकर इंगले निकला आप टेस्स मैच खेलेंगी ये देखने वाली बात होगी अराल आपकी क्या कुछ राय है कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और वन इंडिया को सब्सक्राइब करें अमस्कार